Hello students, welcome to our channel Solution Pharmacy. तो जैसा आप जानते हैं हम लोग Alkanes पढ़ रहे थे। Alkanes में हमने method of preparation कुछ पढ़े थे। आइए आज हम लोग अगला पार्ट पढ़ते हैं method of preparation में। एक दो मेथड्स हम आज और पढ़ेंगे। तो हम जिस नोट्स से पढ़ा रहे हैं वो नोट्स अगर आपको चाहिए हो तो प्लीज़ आप हमारा ऐप Solution Pharmacy डाउनलोड कीजिए, वहाँ नोट्स अवेलेबल हैं। चलिए अब हम लोग क्लास स्टार्ट करते हैं। देखिए हमने पहले एक दो सिंथेसिस मेथड्स या method of preparation बोले तो हम पढ़ चुके थे। आइए आज एक दो और पढ़ते हैं। तो हमारा फर्स्ट जो है अगला method that is Corey-House Synthesis. See this is also a named reaction. तो यहाँ पर हम जो भी ऑप्शंस हमारे पास अवेलेबल हैं वही एक तैयार करेंगे, हम इसमें अपने मन से कोई भी चेंजेस नहीं कर सकते हैं। जैसा आप देखिए आपके पास जो है एक मिथाइल ब्रोमाइड है, मतलब आपके पास alkyl halide starting material है। Alkyl halide से हम लोग इसको कन्वर्ट करते हैं अपने दूसरे प्रोडक्ट में, है ना। तो इसमें आप देखिए यहाँ पर आपके पास Corey-House Synthesis reaction है, आपके पास है सी एच थ्री बी आर मतलब मिथाइल ब्रोमाइड, इसमें हमने ऐड किया है two different atoms of lithium. और देखिए आपने जैसे ही C H three B R के बीच की बॉन्डिंग ब्रेक की, लिथियम का एक जो एटम था वो ब्रोमीन से जुड़ा और एक जो था वो मिथाइल के साथ में, तो ये बन गया हमारा मिथाइल लिथियम। Kolbe's method की बात करें तो अगेन ये देखिए ये एक प्रकार का आपका अगेन नेम्ड रिएक्शन है, तो इसमें भी हम अपने हिसाब से कोई चेंजेस नहीं कर सकते। यहाँ आप देखिए Kolbe's Synthesis में हम लोग वाटर यूज कर रहे हैं, है ना, वाटर के प्रेजेंस में ब्रेक डाउन हो रहा है। तो अगर अपन एच टू ओ की बात करें स्टूडेंट, तो हमेशा एच टू ओ जो है वो स्प्लिट होता है H plus and O H minus में। अब हमारे पास टू मॉलिक्यूल्स हैं तो दो बार सेम चीज परफॉर्म होगी, माने ये इस प्रकार से हमको दो बार मिलेगा। अब देखो आपके पास टोटल टू ओ एच है और टू एच प्लस है, ठीक है, ये दो और ये दो ऐसा। अब आप देखो आप रिएक्शन कराओ C H three C double O N A, C H three C double O N A sodium acetate. अब इसको आप ब्रेक कराओ, कहाँ कहाँ ब्रेकिंग होगी स्टूडेंट, तो देखो आपके पास एन ए है और एक और एन ए है और ओ एच आपके पास कितने हैं, दो, तो दो एन ए और दो ओ एच, तो क्या बना टू एन ए ओ एच। हम्म, ठीक है। इसके बाद आप देखिए तो आपके पास है सी ओ ओ मतलब सी डबल ओ, तो इसको अपन क्या लिख सकते हैं सी ओ टू, तो ये रिलीज हुआ सी ओ टू, वो भी कितने times, one and one two times, तो टू सी ओ टू हुआ। अब आपके पास क्या बच गया C H three C H three, कितने सी एच थ्री कितने सी एच थ्री बचे आपके पास, दो बार सी एस थ्री बचे, है ना, और यहाँ पर दो एच बचा, तो ये दोनों सी एस थ्री आपस में जुड़ जाएगा। ये C S three C S three आपस में एक न्यू बॉन्ड बना लेगा, जिसको अभी हम ग्रीन कलर से आपको दिखा रहे हैं, ये इस प्रकार से, है ना। तो ये आपको एक नया Alkane बना हुआ मिला C S three C S three, जिसका नाम होता है इथेन। और ये जो दो एच मॉलिक्यूल्स थे हमारे, जो दो एच के एटम थे ये वाले, ये एच टू गैस बना के रिलीज हो गए। अब यहाँ क्या होता है स्टूडेंट्स, दो आपके रॉड्स लगे होते हैं, एक एनोड एक कैथोड, इस पे ही Kolbe's Reaction परफॉर्म होता है। तो हमारा जो एनोड वाला पार्ट है, उस एनोड वाले पार्ट में हमको हमारा Alkane और रिलीज होता है कार्बन डाइऑक्साइड गैस, और जो हमारा कैथोड वाला पोर्शन है उसमें हमको मिलता है बेस, जो सोडियम हाइड्रोक्साइड बना वो, और हाइड्रोजन गैस रिलीज होता है। तो इसीलिए Kolbe Synthesis को Kolbe's Electrolysis method भी बोल सकते हैं। बहुत सारी जगह इसका Kolbe's Electrolysis भी बताते हैं। तो एनोड पे आपका जो Alkane है वो मिल जाता है और सी ओ टू गैस रिलीज हो जाता है। तो अब देखते हैं स्टूडेंट्स कुछ Physical Properties क्या हैं इस कंपाउंड की। तो फिजिकल प्रॉपर्टी में देखिए जो हमारे फर्स्ट फोर Alkanes होते हैं, यानी जिनको हम लोअर Alkanes बोल सकते हैं, ईथ, मीथ, प्रॉप, ब्यूट, ये गैशियस नेचर के होते हैं। इसके बाद मतलब सी फाइव से पेंट से लेकर के आपका सिक्स सेवनटीन तक, सी सेवनटीन तक जो होते हैं दे आर लिक्विड। और इसके बाद यानी कि सी एटीन से आप जाओगे तो दे आर सॉलिड, बट कैसे सॉलिड, वैक्सी, जैसे थोड़ा सा चिपचिप होते हैं ना, ऐसा वैक्स के जैसा, तो वैसा चिपचिपा वाला सॉलिड, वैक्सी सॉलिड्स होते हैं। देन हम लोग अगर Alkanes की बात करें तो they are soluble in non polar solvent. Non polar से क्या मतलब है, जो पोलर नहीं है, नहीं है पोलर मतलब ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स हो गए आपके, benzene, carbon tetrachloride C C L four, benzene C six H six, ऐसी चीजें। और जो चीजें नॉन पोलर में सॉल्यूबल है वो पोलर में इनसॉल्यूबल होंगी। और पोलर का एग्जाम्पल जैसे वाटर, आप Alkane को वाटर में डिसॉल्व करेंगे तो आपका सॉल्यूशन नहीं बनेगा। नेक्स्ट है स्पेसिफिक ग्रेविटी जो है वो बढ़ती जाती है जैसे मॉलिक्यूलर वेट बढ़ता है। कैसा मतलब है, मॉलिक्यूलर वेट बढ़ रहा है यानी कि आप सपोज ईथ पे थे, मेथ पे थे, मीथ से आप ईथ पे गए और ईथ से आप प्रॉप पे गए। अब यहाँ पर मॉलिक्यूलर वेट किसका था, सी एच फोर का, यहाँ पर सी टू एच सिक्स का, यहाँ पर सी थ्री एच एट का। तो मॉलिक्यूलर वेट क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। तो जैसे जैसे मॉलिक्यूलर वेट बढ़ेगा वैसे वैसे स्पेसिफिक ग्रेविटी भी बढ़ेगी। सेम चीज आपका यहाँ पर बॉइलिंग पॉइंट के साथ भी होता है। तो बॉइलिंग पॉइंट भी बढ़ता जाएगा जब आपका मॉलिक्यूलर वेट बढ़ेगा। लेकिन अगर हम लोग ब्रांचिंग कर दिए तो मॉलिक्यूलर वेट जो है वो डिक्रीज भी होगा। सपोज हमारे पास ये ऐसा चार कार्बन का स्ट्रेट चेन है और चार कार्बन का ब्रांचिंग चेन है, तो जो ब्रांचिंग वाला जो पार्ट है उसमें हमारा बॉइलिंग पॉइंट कम रहेगा एज कंपेयर टू स्ट्रेट वाला चेन। नेक्स्ट है हमारा जो मेल्टिंग पॉइंट है वो इंक्रीज होता है इंक्रीज मॉलिक्यूलर वेट के साथ, ठीक है। तो अब देखिए इसमें आप यहाँ पर एक चीज हो सकता है आपको स्टूडेंट्स की ये कंफ्यूजन हो कि बॉइलिंग पॉइंट में ब्रांचिंग का क्या रोल है। तो जैसे मान लीजिए ब्रांचिंग बनी, ये देखिए ये स्ट्रेट चेन कंपाउंड था तो इसने ज्यादा जगह घेरी, लेकिन अगर हम लोग इसको ब्रांच कर दिए तो इसने कम स्पेस कवर किया। तो जब भी हम लोग ब्रांचिंग करते हैं तो मॉलिक्यूल का जो सरफेस एरिया वो कम हो जाता है, वो स्क्वीज हो जाता है, वो छोटा हो जाता है, और उस कंडीशन में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो भी कम हो जाता है और अल्टीमेटली कम एनर्जी नीड होती है इसको बॉईल कराने के लिए। तो ये हो गए स्टूडेंट्स कुछ physical properties. कभी भी physical properties में हम लोग अगर किसी कंपाउंड की physical properties पूछे जाए हमसे तो हमारे पास उसका बॉइलिंग पॉइंट, मेल्टिंग पॉइंट, इसके बाद में सॉल्यूबिलिटी, इसके बाद में स्टेट, फिर ओडर, कलर एक्सेट्रा, ये इतना तो मेजरली हमको कवर करना है। अगर आप बहुत अच्छे से प्रिसाइज करेंगे तो आप इसमें इसका आईआर स्पेक्ट्रल रेंज मेंशन कर सकते हैं, बट आईआर स्पेक्ट्रम जो है वो हमारा सेवेंथ सेमेस्टर में सिलेबस में आता है एनालिसिस के अंदर, तो हम उसको उस पार्ट में ही पढ़ेंगे। अभी हम लोग जैसे आगे बढ़ते हैं और हम लोग Chemical Properties की बात करें तो Chemical Properties जो होती हैं उसमें हमारे पास जो Alkanes होते हैं ना, मेजरली वो दो प्रकार के रिएक्शन देते हैं। एक होता है सब्सटीट्यूशन और दूसरा होता है थर्मल एंड कैटालिटिक रिएक्शंस। मतलब सब्सटीट्यूशन मतलब कि जैसे सपोज हमारे पास एक कार्बन है और इसके पास चार हाइड्रोजन्स हैं, ठीक है, तो इस एक हाइड्रोजन को हम भेज देंगे और इसकी जगह हम कोई नई चीज ऐड करा देंगे। सपोज अभी हम नई चीज ए बनाते तो ये हम इसकी जगह लगाए। अब हमारा जो कंपाउंड था वो क्या हो गया, हमारा जो कंपाउंड था वैसा हो गया कार्बन, उसके साथ में तीन जो हाइड्रोजन हमने बचा रखे थे वो, और पहला वाला जो हाइड्रोजन था उसको हमने सब्सटीट्यूट करा के यहाँ पर नया लगा दिया। ये एक तरीके से आप बोल सकते हो रिप्लेसमेंट, है ना। और थर्मल एंड कैटालिटिक रिएक्शन से क्या मतलब है? थर्मल से मतलब होता है हमारा हीट, और कैटालिस्टिक से मतलब है या तो वहां पर हमारे पास कैटालिस्ट इन्वॉल्व होगा या तो फिर कैटालिस्ट का जो रोल होगा वो, वो फ्री आयन को, फ्री रेडिकल को जनरेट करने के लिए होगा। तो जब फ्री रेडिकल का जनरेशन हुआ तो ये कैटालिस्ट की तरह बिहेव करेगा और फिर ये फर्दर हमारा न्यू कंपाउंड बनाने में मदद करेगा। तो जो भी हमारे थर्मल और कैटालिटिक रिएक्शंस होते हैं वो हाई टेम्परेचर पे काम किए जाते हैं, या तो लाइट से एनर्जी एब्जॉर्ब करते हैं और फिर अपने पास एक रेडिकल जनरेट कराते हैं और अपना रिएक्शन परफॉर्म कराते हैं। तो इसी सीक्वेंस में स्टूडेंट्स पहले हम समझ लेते हैं कि हेलोजिनेशन रिएक्शन क्या होता है। तो बेसिकली आप यहाँ सबसे पहला समझिए कि जैसे अगर अपन हेलोजिनेशन की बात करें तो ये बिलोंग करता है under the sub category substitution reaction. Substitution मतलब नाम से ही समझ लीजिए कि पहले वाली एक चीज रिप्लेस होगी किसी नई चीज से, रिप्लेस है ना, पूरी तरीके से उसको डिसोसिएट नहीं कर रही है, तोड़ने वाला काम नहीं करना है, रिप्लेसमेंट कराना है, है ना। तो हेलोजिनेशन में क्या होगा, हम लोग किसको सब्सटीट्यूट करेंगे, हेलोजन को सब्सटीट्यूट करेंगे, हमको नाम से समझ में आ रहा है ना। तो अगर अपन एक जनरल Alkane की बात करें तो उस जनरल Alkane में हाइड्रोजन एटम को हम लोग रिप्लेस कराते हैं, सब्सटीट्यूट कराते हैं विद अ हेलोजन एटम, और ये रिएक्शन हमेशा परफॉर्म होता है यूवी लाइट के प्रेजेंस में, या तो फिर हाई टेम्परेचर में 520 से 670 केल्विन के आसपास। तो इसमें जैसे देखिए हम लोग क्लोरीनेशन की बात करें तो Alkane जो है वो रिएक्ट करता है क्लोरीन के साथ यूवी लाइट की प्रेजेंस में और हम लोगों को मिक्सचर ऑफ प्रोडक्ट मिलता है। ठीक है, देखिए जैसे हमारे पास है मीथेन, मीथेन को आप एनलार्ज स्ट्रक्चर बनाइए तो आपके पास ये ऐसा कार्बन और उस पर चार हाइड्रोजन का स्ट्रक्चर मिला, और यहाँ पर आपने क्लोरीन लिया हुआ है सी एल टू, तो एक क्लोरीन और एक दो क्लोरीन। ठीक है, इन दोनों में से अब देखिए आप तो अभी हम लोग एक हाइड्रोजन को बाहर लिए और एक क्लोरीन को बाहर लिए तो बन गया हमारा HCl। अब हमारा जो कंपाउंड था वो किस फॉर्म पे आ गया, ये कार्बन, उसके साथ में तीन हाइड्रोजन और एक खाली बॉन्ड।
और एक क्लोरीन हमारा फ्री घूम रहा है जो कि इसकी जगह पे आके बैठ गया, तो ये बना C H three C L. ऐसे ही हम लोग मीथेन के बाद इथेन प्रॉप बहुत आराम से इससे हम लोग रिएक्शन बना सकते हैं। अच्छा, ये रिएक्शन में ऐसा है स्टूडेंट कि आप वन बाय वन चारों हाइड्रोजन को सब्स्टिट्यूट करा सकते हो। पहले एक बार एक करा लिया, अब आपके पास क्या बन गया C H three C L, है ना। दूसरी बार फिर एक करा दिया, यहाँ पर फिर एक नया सी एल। इसी प्रकार से आप ये चारों हाइड्रोजन को सब्स्टिट्यूट करा के एक के बाद एक नए प्रोडक्ट्स प्रिपेयर करा सकते हैं। तो इसका मैकेनिज्म देख लेते हैं स्टूडेंट कि स्टेप बाय स्टेप कैसे मैकेनिज्म होता है। तो जैसे अगर अपन क्लोरीनेशन रिएक्शन की बात करें तो इसका जो मैकेनिज्म है वो थ्री स्टेप होता है। तो फर्स्ट स्टेप का नाम होता है चेन इनिशिएशन। इनिशिएशन का मतलब होता है शुरू करना, स्टार्ट कराना। अब देखिए क्लोरीन सी एल टू था, आराम से वो एक मॉलिक्यूल बना के स्टेबल था, क्यों रिएक्शन करेगा? आप अगर उसके बॉन्ड को तोड़ करके उसके पास खाली जगह जनरेट कराओगे, जब ही वो ये खाली जगह आप जनरेट कराए, अब ये एक्टिव होगा। तो हमारे पास क्लोरीन मॉलिक्यूल को तोड़ता है होमोलाइटिक फिशन मेथड, और इससे क्लोरीन के दो फ्री रेडिकल्स मिलते हैं, जैसे सी एल और दो और फिर सी एल। और यूवी लाइट के प्रेजेंस में गया तो एक जो रेडिकल है वो इस क्लोरीन के पास और दूसरा जो है वो इसके पास। इस हिसाब से अब देखिए ये सपोज बॉन्ड था स्टूडेंट्स, एक बॉन्ड बनाने के लिए आपको दो इलेक्ट्रॉन की जरूरत होती, आपने इस बॉन्ड को तोड़ा तो एक और एक दो फ्री इलेक्ट्रॉन मिले, दोनों फ्री इलेक्ट्रॉन एक एक क्लोरीन के पास चले गए। अब दोनों क्लोरीन रिएक्टिव हो गए, उन दोनों के पास जो डेफिशिएंसी थी वो शो होने लग गई। अब दोनों के दोनों रिएक्शन करना चाहते हैं। ये कंडीशन में हम लोग आ जाते हैं हमारे सेकेंड स्टेप में, which is chain propagation step. Propagation step से क्या मतलब है? कंटिन्यू करना, हमको चेन के रिएक्शन को कंटिन्यू रखना है। अब यहाँ पर क्या होगा कि जैसे हमारे क्लोरीन के पास एक खाली रेडिकल है, वैसे ही हम लोग मीथेन को तोड़ करके एक खाली रेडिकल जनरेट कर लेते हैं। अब ये जो हाइड्रोजन है वो गया क्लोरीन के पास, एच सी एल बनाया, और हमारे मीथेन को जो है वो कन्वर्ट करना पड़ा अपने आप को मिथाइल रेडिकल में। कैसा? जैसे ये सपोज स्टूडेंट्स ये कार्बन के साथ तीन हाइड्रोजन, एक चार ऐसा सबसे बॉन्ड से जुड़ा, अब ये बॉन्ड टूटा तो हमारे पास क्या हो गया सी एच थ्री और एच। एच बॉन्ड तोड़ा तो अपना इलेक्ट्रॉन ले लिया, कार्बन का एक इलेक्ट्रॉन खाली हो गया, तो वो खाली वाला इलेक्ट्रॉन हमारा अभी मिथाइल रेडिकल बन के घूम रहा है। अब आपने जब क्लोरीन तोड़ा था तो आपको दो मिले थे ना, तो एक आपका यहाँ यूज हो गया और एक क्लोरीन आपका अभी रह गया है और वो रहा ये दूसरा क्लोरीन। अब सी एच थ्री सी एल, तो ये बन गया C H three C L methyl chloride, है ना। तो ऐसे क्या होगा स्टूडेंट कि एक के बाद एक, एक के बाद एक चीजें बनती जाएंगी। पहला हमारा मिथाइल रेडिकल फ्री होगा, फिर एक क्लोरीन फ्री होगा, फिर एक मिथाइल, फिर एक क्लोरीन, तो इस हिसाब से मिथाइल क्लोराइड और एच सी एल प्रिपेयर होते चले जाएंगे। अब इसमें नेक्स्ट रिएक्शन होता है, नेक्स्ट पार्ट होता है रिएक्शन का, which is step three, chain termination reaction. मतलब अब चेन को हमें क्या कराना है, स्टॉप कराना है, रिएक्शन को रोकना है हमें। तो यहाँ पर क्या होगा कि हम लोग दो फ्री रेडिकल को आपस में जोड़ देंगे, एक मिथाइल का फ्री रेडिकल, एक क्लोरीन का फ्री रेडिकल आपस में जुड़ गए, हमारा टोटल एक कंपाउंड बन गया मिथाइल क्लोराइड। और इसके बाद हमने रिएक्शन को स्टॉप कर दिया। ये वाला जो था ये फर्दर एक एच से रिएक्ट करा और फिर हमारा रिएक्शन क्लोज हो गया, कंप्लीट हो गया, ठीक है। अब ऐसे ही सेम जैसे अपन ने क्लोरीन सब्सटीट्यूट किया तो हम अपने मन का कोई और दूसरा हेलोजन भी सब्सटीट्यूट करा सकते हैं। हेलोजन से आप समझते हैं स्टूडेंट्स, है ना। तो हम लोग क्या क्या यूज कर सकते हैं, क्लोरीन, फिर हम लोग यूज कर सकते हैं ब्रोमीन, फिर आयोडीन और फिर फ्लोरीन। तो देखिए क्लोरीन एंड ब्रोमीन को सबसे ज्यादा कंपैटिबल रखते हैं हम लोग। Iodine because of bulkier size उसका रिएक्शन का पैटर्न अलग होता है as compare to chlorine and bromine. And fluorine because of its electronegative nature and reactivity, इसका भी रिएक्शन परफॉर्म करने का नेचर अलग होता है। तो हम लोग को इसको अगर प्रिपेयर करना हो तो इंडिविजुअल देखेंगे। तो पहले एक बार हम ब्रोमीन कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए जैसा आपका क्लोरीन मैकेनिज्म था सेम वही मैकेनिज्म से आपका ब्रोमीन भी काम करता है। जैसे ये हमारे पास कार्बन के साथ चार हाइड्रोजन्स हैं और हमने ब्रोमीन लगाए, एक बी आर एक दो बी आर, तो ये एक बी आर और एक ये एच, तो क्या बन गया एच बी आर। ये बॉन्ड वेकेंट हुआ, इस वेकेंट बॉन्ड पर ब्रोमीन सब्सटीट्यूट हुआ, अब क्या बना C S three B R bromo methane. इसी के बाद अब आ गए हम लोग दूसरे कंपाउंड पे जो आयोडीन हो गया है ना। अब देखिए आयोडीन का रिएक्शन होगा स्टूडेंट, लेकिन कैसा होगा, रिवर्सिबल, यानी कि सी एच थ्री आई बनेगा भी और वापस से मीथेन और आयोडाइन में, आयोडीन में टूट भी जाएगा। कैसा, आप देखो आपके पास अगेन सी एच फोर है, अब आपने आई डाला, because of its bulkier size इसका रिएक्टिव नेचर अलग है, दो आई है, है ना, इसको तोड़ा, ये आई एच आई बना के हाइड्रोजन आयोडाइड बाहर हो गया, बचा वाला आई इसके पास गया। अब आपका जो स्ट्रक्चर है that is C H three I, I का साइज बड़ा है as compare to C H three. तो ये रिएक्शन जो है यहाँ पर थोड़ा स्टेबिलिटी जो है वो वीक हो जाएगा, अनस्टेबल नहीं होगा, वीक स्टेबल कंपाउंड होगा। तो ये सी एच थ्री आई टूट गया, वापस से रिवर्ट हुआ, आई और ये ब्रेक हुआ, दो आई और फिर सी एच फोर। तो ये एक प्रकार का रिवर्सिबल रिएक्शन है, आप रिएक्शन परफॉर्म भी कर सकते हैं और अपने नीड के अकॉर्डिंग उसको रिवर्स भी कर सकते हैं। अब देखिए सेम चीज स्टूडेंट, जैसे मैंने आपको बोला कि फ्लोरीन, उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी और रिएक्टिविटी बहुत हाई होने की वजह से उसका कंपाउंड अलग बनता है। तो फ्लोरीन जो है वो ज़्यादा रिएक्टिव, इसलिए जब भी वो Alkane के साथ रिएक्शन करता है तो एक एक्सप्लोसिव के बनने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है, जैसे C H three C L के साथ किया आपने, है ना। अब देखिए यहाँ पर आपने लिया है मर्करिक फ्लोराइड, एच जी मतलब मर्करिक, तो मर्करी तो ये हुआ मर्क्यूरिक फ्लोराइड नाम का आपका स्टार्टिंग मटेरियल, और यहाँ पर है C H three C H two मतलब ईथ और क्लोरीन, तो नाम बना क्लोरोइथेन। अब यहाँ पर आपने लिया एच जी तोड़ दिया है ना, तो दो एच जी अलग हैं और यहाँ से आपको दो क्लोरीन मिला H G C L two ये, और ये फ्लोरीन इस पे अटैच होगा C H three C H two F, two molecules of C H three C H two F, ये कंपाउंड बना आपका फ्लोरोइथेन। तो ये थे स्टूडेंट्स कुछ हमारे Chemical Properties. अब हमारे सिलेबस के अकॉर्डिंग हमारे और काफ़ी Chemical Properties बचे हुए हैं, तो हम लोग उनको नाइट्रेशन, सल्फोनेशन, ऑक्सीडेशन, ये सारे Chemical Properties को हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। आई होप ये कंटेंट आपको समझ में आया होगा। तो हम लोग नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। Till then thank you so much.